दिल्ली में सार्वजनिक जगहों पर गंदगी फैलाने को रोकने के लिए जगह जगह लोग देवी देवताओं की तस्वीरें, उनके पोस्टर या उनकी टाइल्स लगाते हैं ताकि लोग वहां पर गंदगी ना फैलाएं। लेकिन एक याचिकाकर्ता गौरांग गुप्ता ने दिल्ली high court में याचिका लगाई कि ऐसे लोगों को रोका जाए, क्योंकि ये टाइल्स, पोस्टर और तस्वीरें लगाने के बावजूद लोग वहां आसपास थूकते हैं, पेशाब करते हैं, गंदगी फैलाते हैं, कचरा फेंकते हैं। इससे कई लोगों की भावनाएं आहत होती हैं। दिल्ली high court ने यह याचिका खारिज कर दी है। कोर्ट ने यह कहा है कि आप इसके लिए अप्रोप्रिएट मंच पर इस मामले को उठाएं, क्योंकि सरकार, शासन और प्रशासन का नीतिगत मामला है। अब आपको बताते हैं कि 10 दिसंबर को दिल्ली high court में chief justice justice Satish Chandra Sharma और जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद ने इस मामले की सुनवाई पूरी की और जजमेंट रिजर्व किया था। फैसला रिजर्व करने के बाद आज कोर्ट ने ये ऑर्डर प्रोनाउंस कर दिया है। ये कहा है कि कोर्ट इसमें फ़िलहाल दखल नहीं देगा, क्योंकि ये स्थानीय प्रशासन, सरकार यानी शासन और प्रशासन के स्तर पर लिया जाने वाला नीतिगत फैसला है। लिहाजा अप्रोप्रिएट स्टेज पर जाएं और वहां जाकर इस मामले को उठाएं। इसमें जस्ट गौरांग गुप्ता याचिकाकर्ता, उन्होंने कोर्ट को ये कहा था कि उन्होंने देखा है कि शहर में जहां तहां लोगों ने ऐसे लोगों को डिस्करेज करने के लिए कि वो इधर उधर कचरा ना फैलाएं, सार्वजनिक जगहों पर पेशाब ना करें, थूकें ना या कुछ ऐसा न्यूसेंस क्रिएट ना करें जिससे कि वहाँ पर गंदगी का अंबार हो, बदबू फैले। उन्होंने high court में याचिका लगाई और याचिका में उन्होंने कहा कि इससे बहुत सारे लोगों की भावनाएं आहत होती हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि बहुत जगह इस तरह के पोस्टर, इस तरह की तस्वीरें, इस तरह के टाइल्स लगे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद लोग वहाँ आसपास गंदगी फैलाते हैं। कोर्ट ने साफ कर दिया है कि वो फिलहाल इसमें दखल नहीं देगा, यानी अप्रोप्रिएट मंच। उन्होंने ये भी कहा था कि कोर्ट दिल्ली सरकार, एनडीएमसी, एमसीडी और दिल्ली छावनी परिषद को इस बारे में आदेश और निर्देश जारी करे और ये बताए कि वो इसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं और उन्हें उपाय करने चाहिए। कोर्ट ने कहा कि हम इसमें फ़िलहाल कोई आदेश नहीं देंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें स्थानीय प्रशासन के विवेकाधिकार में है या उनके क्षेत्राधिकार में है, वो इस मामले में फैसला करें। और आपके लिए उचित होगा कि आप यहाँ आने के बजाय उन सारे संस्थानों के पास जाएं, उन सारे स्टेज, उन, उन सारी जगह जाएं, यानी दिल्ली सरकार, एमसीडी, एनडीएमसी, दिल्ली छावनी परिषद, इनको जाकर बताएं कि ये किस तरह के कदम उठा सकते हैं। फिलहाल गौरांग गुप्ता का कहना है कि वो इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट भी आएंगे और वहाँ इस मामले को बड़ा कैनवस देंगे ताकि देश में जहाँ जहाँ इस तरह का हो रहा है वहाँ पर कोर्ट दखल दे, क्योंकि सरकार और स्थानीय शासन और प्रशासन सब कुछ जानते बूझते हुए भी इसमें कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। अब देखते हैं अगली कोर्ट में मामला आता है किस दिशा में जाता है।